तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ टेंथ क्लास के अ हिंदी का चैप्टर नंबर 19, जिसका नाम है jannayak Karpuri Thakur. देखिए, हमारा जो देश है भारत, इसको स्वतंत्र करने के लिए बहुत सारे लोगों ने संघर्ष किया, ढेर सारे लोगों ने कुर्बानियाँ दी और कुछ ऐसे लोग हुए जिन्होंने अपना इतिहास में नाम रचा। ठीक, तो उन्हीं में से एक है jannayak Karpuri Thakur. तो इनके संघर्ष की कहानी, जीवन यात्रा और इनके मानवता के बारे में आज हम लोग को पढ़ना है। सबसे बड़ी इनके अंदर क्वालिटी थी मानवता। देखिए, हर इंसान के अंदर मानवता दूसरे मानव यानी कि दूसरे इंसान के प्रति होनी चाहिए। ये अपने से पहले सबसे ज़्यादा लोगों के बारे में सोचते थे। नाम कमाना तो आसान है, लेकिन इस तरह नाम कमाना कि वो मेरा अपना है, वो मेरे घर का है, इस तरह नाम कमाना बहुत बड़ी बात होती है। jannayak Karpuri Thakur को लोग अपना समझते थे, अपने घर का समझते थे। ठीक है, तो ये सबसे बड़ी बात थी। तो इनके पूरे जीवन के संघर्ष की कहानी चलिए हम लोग समझते हैं और कैसे इन्होंने अपने जीवन में संघर्ष किया। छोड़ देखिए, इनका जो बचपन है ना, जिस तरह आम गरीब बच्चा होता है उसी तरह इनका बचपन भी था, लेकिन आगे जाकर ये गंभीर हो गए। तो चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए, jannayak Karpuri Thakur का जन्म, जन्म की बात कर ले तो समस्तीपुर के निकट पिथौजिया नामक गांव में 24 जनवरी 1921 ईस्वी को हुई थी। याद रखिएगा, समस्तीपुर के निकट पिथौजिया नामक गांव में 24 जनवरी 1921 ईस्वी को jannayak Karpuri Thakur का जन्म हुआ। और इनके माता का नाम था राम दुलारी देवी, पिता का नाम था गोकुल ठाकुर और इनकी पत्नी वाइफ का नाम था फुलेश्वरी देवी। ठीक, फुलेश्वरी देवी याद रखिएगा। बचपन जो है अन्य गरीब बच्चों की तरह खेलकूद तथा गाय और अन्य पशु चराने में बीता। जिस तरह आम गरीब बच्चे होते हैं, गाय पशु गाय भैंस चराकर अपना बचपन बिताते हैं खेल कूद में, उसी तरह jannayak Karpuri Thakur का भी बचपन उसी तरह बीता खेल कूद में और गाय भैंस चराने में, इसी तरह अन्य पशु चराने में इनका बचपन बीता। और छः साल के थे तो इनका वो आ, क्या किया गया, स्कूल में इनका एडमिशन करवा दिया गया और ये स्कूल पढ़ने के लिए भी जाते थे और गाय भैंस भी चराते थे। ठीक है, और उसके बाद से इनका शौक़ था बचपन में दौड़ने और तैरने का। लेकिन श्री राजेंद्र शर्मा ने लिख कर बताया है कि jannayak Karpuri Thakur को ना गीत गाने और गांव की मंडली में डफ बजाने का भी शौक़ था। बचपन में गीत गाने और गांव की मंडली में जहां पर भीड़ लगी सभी लोग बैठते हैं लोग, और वहां पर डफली बजाने का इनका बहुत ज़्यादा शौक था और इनफैक्ट ये बजाया भी करते थे। अब ज़रा आगे बढ़ते हैं, इनकी पढ़ाई लिखाई की बात कर लेते हैं कि आखिर ये कहाँ तक पढ़ाई की है और इनकी पढ़ाई कैसे छूट गई। ठीक है, मतलब इन्होंने त्याग कर दिया था अपनी पढ़ाई की। देखिए, 1940 में मैट्रिक द्वितीय श्रेणी से पास किए। jannayak Karpuri Thakur जो है वो 1940 में मैट्रिक का एग्ज़ाम दिए थे और मैट्रिक में इनका सेकेंड डिवीज़न आया था, यानी कि सेकेंड डिवीज़न से ये मैट्रिक का एग्ज़ाम पास किए। और दरभंगा के चंद्रधारी मिथिला कॉलेज, याद रखिएगा कौन सा कॉलेज, चंद्रधारी मिथिला कॉलेज में इन्होंने आईए में नामांकन करवा लिया। आईए यानी कि इंटरमीडिएट ऑफ आर्ट्स। जो स्टूडेंट इंटर आर्ट्स सब्जेक्ट से करते हैं उनको कहा जाता है कि वो आईए में है, इंटरमीडिएट ऑफ आर्ट्स में है, ठीक। तो jannayak Karpuri Thakur भी जो है ना वो इंटर कौन से सब्जेक्ट से किए थे, तो आर्ट्स सब्जेक्ट से किए थे। तो आईए में उन्होंने नामांकन करवा लिया, कौन से कॉलेज, चंद्रधारी मिथिला कॉलेज में, ठीक। लेकिन ये जो इनका कॉलेज था घर से बहुत ज़्यादा दूर था, ठीक, और इसीलिए मतलब इनके पास उतना पैसे भी नहीं थे, आर्थिक स्थिति इनकी उतनी अच्छी नहीं थी कि कॉलेज में रहकर ही पढ़ाई कर सके। तो ये घर से ही धोती पहनकर और कंधा पर गमछा रखकर और बिना चप्पल के नंगे पाँव जो है ना वो चल कर जाते थे मुक्तापुर रेलवे स्टेशन, और मुक्तापुर रेलवे स्टेशन से रेलगाड़ी पकड़कर जो है ना वो जाते थे दरभंगा अपने कॉलेज में और दिन भर पढ़ाई करते थे और शाम को जो है ना वो घर आते थे। यानी कि रोज़ का इनका चार पचास से साठ किलोमीटर दूरी तय करते थे, मतलब पढ़ाई करने के लिए, कॉलेज में जाने के लिए, ठीक। और उन्नीस सौ बयालीस में आईए की परीक्षा सेकेंड डिवीज़न से पास किए। देखिए जब ये इंटर का भी एग्ज़ाम दिए, आईए का एग्ज़ाम दिए, तो उसमें भी ये सेकेंड डिवीज़न ही आए। मैट्रिक में भी सेकेंड डिवीज़न और इंटर में भी सेकेंड डिवीज़न। उन्नीस सौ बयालीस में इन्होंने इंटर का एग्ज़ाम दिया। फिर जब ये इंटर में सेकेंड डिवीज़न आ गए तो स्नातक में नामांकन करवाया, यानी कि ग्रेजुएशन में इन्होंने एडमिशन करवाया। अभी ग्रेजुएशन का फर्स्ट ही ईयर चल रहा था तभी उन्नीस सौ बयालीस की अगस्त की क्रांति हुई और उनका कहना था, jannayak Karpuri Thakur का कहना था कि हमारी जो भारत माता है स्वतंत्रता की पीड़ा से कराह रही है और जब तक भारत देश के निवासियों को सम्मानजनक और सुविधा संपन्न जीवन यापन करने का मौका नहीं मिलता है तब तक मेरे परिजनों को प्रतीक्षा करनी पड़ेगी। और उस वक्त जो है ना jannayak Karpuri Thakur अपने पढ़ाई को त्याग दिए, यानी कि अब वो आगे की पढ़ाई नहीं कर पाए। ग्रेजुएशन का फर्स्ट ईयर चल रहा था तो वहीं तक अपनी पढ़ाई रोक दिए और त्याग कर दिए और वो संघर्ष करना शुरू कर दिए। किस चीज़ को लेकर, भारत को आज़ादी दिलाने के लिए, स्वतंत्रता दिलाने के लिए, ठीक। और बस समझ लीजिए कि कर्पूरी ठाकुर जो है वो इंटर तक ही पढ़ाई की, क्योंकि ग्रेजुएशन में इनका एडमिशन हुआ तो ग्रेजुएशन तो किए ही नहीं है, समझिए कि ये इंटर तक ही पढ़ाई किए थे, ठीक। और आगे बढ़िए, लोकनायक जयप्रकाश नारायण द्वारा गठित आज़ाद दास्ता, ये संगठन है जो कि लोकनायक जयप्रकाश ने गठित किया है। ये आज़ाद दास्ता के ये सक्रिय सदस्य थे और दिल व जान से इसमें काम भी किया करते थे jannayak Karpuri Thakur. लेकिन इनकी आर्थिक स्थिति उतनी अच्छी नहीं थी, पैसे की कमी थी, तो गांव के मध्य विद्यालय में तीस रुपया माह की दर से, तीस रुपया प्रति माह की दर पर प्रधानाध्यापक का पद स्वीकार किए। जो है ना, गांव का एक मध्य विद्यालय था, वहाँ पर ये प्रधानाध्यापक के पद पर टीचर बनकर पढ़ाते थे और तीस रुपया उनको प्रति माह मिलता था, यानी कि तीस रुपया महीना मिलता था। और उस वक्त के लिए तीस रुपया ही सबसे ज़्यादा था। अभी जो है ना, अभी तीस रुपये का उतना मायने नहीं है जितना पहले हुआ करता था। तो ये तीस रुपया प्रति माह के दर दर पर ये प्रधानाध्यापक का पद गाँव के मध्य विद्यालय में स्वीकार किए थे। और 23 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरालीस को रात्रि लगभग दो बजे ये गिरफ्तार कर लिए गए और दरभंगा जेल में इनको डाल दिया गया। देखिए यहाँ पर ज़रा ध्यान रखिएगा डेट का, तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरालीस को रात को दो बजे जो है ना jannayak Karpuri Thakur जो है वो गिरफ्तार हो गए और उनको दरभंगा के जेल में डाल दिया गया। जब ये जेल में गए दरभंगा के जेल में, तो वहाँ का जो भी व्यवस्था था कैदियों के लिए वो उतना अच्छा नहीं था। कुव्यवस्था के खिलाफ जो है ना ये दरभंगा के जितने भी कैदी थे, उस जेल के जितने भी कैदी थे उसको इकट्ठा करना, संगठित करना शुरू कर दिए कुव्यवस्था के खिलाफ। यानी कि व्यवस्था उतनी अच्छी नहीं थी कैदियों के लिए, व्यवहार भी उतना अच्छा से नहीं किया जाता, तो उसके खिलाफ जो है ना ये कैदियों को मतलब उसके खिलाफ इकट्ठा संगठित करना शुरू कर दिए थे। तो इसको देखकर जो है ना jannayak Karpuri Thakur को दरभंगा के जेल से ट्रांसफ़र कर दिया गया भागलपुर कैंप जेल में। भागलपुर कैंप जेल में इनको स्थानांतरित कर दिया, यानी कि ट्रांसफ़र कर दिया गया। और वहाँ के भी कैदियों को मतलब कैदियों की सुविधा के लिए, जो उस जेल में भी जितने भी कैदी थे उनके लिए भी उतनी सुविधा नहीं थी, उतनी अच्छी व्यवस्था नहीं थी, तो कैदियों की सुविधा के लिए ये 25 दिनों का उपवास कर सरकार को झुकने पर मजबूर कर दिए। ठीक, ये 25 दिनों का उपवास किए थे सिर्फ किसके लिए? जो जेल के लिए, जेल में कैदी थे उनके लिए अच्छी व्यवस्था नहीं थी। ठीक, तो सिर्फ कैदियों के लिए 25 दिनों का उपवास किए थे और सरकार को झुकने पर मजबूर कर दिए थे और सरकार को झुकना ही पड़ा। आगे बढ़िए, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद, यानी कि जब भारत को स्वतंत्रता मिल गई, भारत जो है वो आज़ाद हो गया हमारा देश, उस वक्त उन्नीस सौ बावन के प्रथम आम चुनाव में ताजपुर विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र, देखिए जब भारत हमारा आज़ाद हो गया उस वक्त उन्नीस सौ बावन के प्रथम आम चुनाव कहाँ पर हुआ था? ताजपुर विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र, ठीक, ताजपुर में हुआ था प्रथम आम चुनाव। ठीक है, और वहाँ से जो है ना jannayak Karpuri Thakur जो है वो चुनाव लड़े थे और चुनाव में भारी मतों से विजय भी बने थे, यानी कि चुनाव जीते भी थे। तो ये याद रखिएगा, चुनाव जीत गए तो बाढ़, भूख, गरीबी, बेकारी, भ्रष्टाचार, भूमि सुधार, महंगाई, विकास आदि समस्याओं पर इन्होंने आवाज़ बुलंद की और ये जितनी भी समस्याएं थी इनको सुधारने का इन्होंने सफल प्रयास किया, यानी कि अपने प्रयास में सफल भी रहे। बहुत ही योग्य नेता थे और इसीलिए सभी जनता इनको पसंद करती थी। और उन्नीस सौ सत्तावन में ये कर्पूरी ठाकुर जो है ना गांव का दौरा कर रहे थे, याद रखिएगा ये घटना याद रखिएगा। उन्नीस सौ सत्तावन में कर्पूरी ठाकुर गाँव का दौरा कर रहे थे तो उसी दौरान उन्होंने हैजा से पीड़ित व्यक्ति को देखा और वो व्यक्ति जिंदगी और मौत के बीच झूल रहा था और उसकी कोई मदद करने वाला नहीं था। अस्पताल भी जो था वो बहुत ज़्यादा दूर था, पाँच किलोमीटर दूर, ठीक है। तो ये देखे जब jannayak Karpuri Thakur कि ये व्यक्ति जो है हैजा से पीड़ित है और इसकी मदद करने वाला कोई नहीं है, इसकी जो हालत है वो बहुत ज़्यादा नाजुक है, कभी भी इसकी मृत्यु हो सकती है। तो ये क्या किए, उस व्यक्ति को गोद में उठाए और उठाकर पैदल चलना शुरू किया और ये ठान लिए थे कि मैं किसी भी हाल में इसको अस्पताल पहुंचा कर ही रहूँगा। और ये पैदल चलकर पाँच किलोमीटर दूर गए और ले जाकर अस्पताल पहुंचा कर ही दम लिए। तो सोचिए jannayak Karpuri Thakur के अंदर कितना मानवता है। वो अपने आप से पहले लोगों के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते थे और यही इनकी सबसे बड़ी खूबी थी। एक बार की बात है, jannayak Karpuri Thakur जब नेता बन गए थे, उसके बाद ये चुनाव तो लड़े ही, उसके बाद से नेता ही ना बन गए। तो एक बार की बात है, जब ये सचिवालय में काम करने के लिए जा रहे थे तो इनको लिफ्ट से ले जाया गया jannayak Karpuri Thakur को, और इन्होंने लिफ्ट पर ध्यान दिया। लिफ्ट के ऊपर लिखा था ओनली फॉर ऑफिसर्स, यानी कि सिर्फ राजपत्रित पदाधिकारी के लिए ये लिफ्ट बनाया गया है, सिर्फ वही इस लिफ्ट से आ जा सकते हैं और जो आम लोग हैं वो सीढ़ियों से आए या फिर जाएं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर jannayak Karpuri Thakur सोचे, यहाँ पर jannayak Karpuri Thakur के अलावा अगर कोई दूसरा इंसान रहता तो वो सोचता है कि सही बात है, मतलब मैं पदाधिकारी हूँ, मैं ऑफिसर हूँ, तो ऑफिसर के लिए एक अलग लिफ्ट बनाया गया है तो सही तो है, ऑफिसर को लिफ्ट से जाना चाहिए और आम लोग सीढ़ियों से आए जाए, भाड़ में जाए, ठीक, इस तरह कोई और सोचता है। लेकिन यहाँ पर jannayak Karpuri Thakur को ये बात खटकी और उन्होंने कहा कि ये लिफ्ट सिर्फ ऑफिसर के लिए क्यों, आम लोगों के लिए भी होना चाहिए, और इसके खिलाफ बात की और उन्होंने jannayak Karpuri Thakur जो हैं उस लिफ्ट को सार्वजनिक कर दिए, यानी कि उस लिफ्ट से अब ऑफिसर भी आ जा सकते थे और आम लोग भी वो भी आ जा सकते, मतलब उस लिफ्ट का यूज़ कर सकते। तो ये जो jannayak Karpuri Thakur थे वो लिफ्ट को सार्वजनिक कर दिए, यानी कि सभी लोग उसका यूज़ कर सकते थे। तो सोचिए कितना लोगों के बारे में सोचा करते थे, लोगों को समान अधिकार देने पर ये विश्वास रखते थे, अपने से पहले ये लोगों के बारे में बहुत ज़्यादा सोचा करते थे। और इसीलिए इनको जो बोला गया है ना नाम कमाना, इस तरह नाम कमाना कि ये मेरे अपने हैं, मेरे घर के हैं, ये मतलब इस तरह से ये नाम कमाए थे लोगों के बीच। ठीक, तो ये सबसे बड़ी इनकी खूबी थी। आगे बढ़िए, उन्नीस सौ सड़सठ में बिहार के उप मुख्यमंत्री बने थे कौन? jannayak Karpuri Thakur उन्नीस सौ सड़सठ में। और उन्नीस सौ सत्तर और उन्नीस सौ सतहत्तर में ये बिहार के मुख्यमंत्री भी बने थे। उन्नीस सौ सड़सठ यानी कि 1967 में ये बिहार के उप मुख्यमंत्री बने थे और उन्नीस सौ सत्तर और सतहत्तर दो बार ये बने थे बिहार के मुख्यमंत्री jannayak Karpuri Thakur. ठीक, और उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ अट्ठासी के अपने जीवन के अंतिम दिन तक बिहार विधानसभा के सदस्य रहे। देखिए उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ बावन से ये चुनाव लड़ना शुरू किए, ताजपुर में पहली बार लड़े थे ये चुनाव और वहाँ पर चुनाव जीत भी गए। तो उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ अट्ठासी के अपने जीवन के अंतिम दिन तक ये बिहार विधानसभा के सदस्य रहे थे। जब तक इनकी मृत्यु नहीं हो गई तब तक ये विधानसभा के सदस्य रहे थे। और 12 अगस्त उन्नीस सौ सतासी को इनको विपक्ष के नेता पद से हटा दिया गया। 12 अगस्त उन्नीस को इनको क्या किया गया, विपक्ष के नेता पद से हटा दिया गया और ठीक उसके अगले साल उनकी निधन यानी कि मृत्यु हो गई 17 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी को हृदयघात के कारण यानी कि हार्ट अटैक के कारण। ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाए शायद कि उनको विपक्ष के नेता पद से हटा दिया गया, शायद इसी का सदमा लग गया उनको और वो उनको हार्ट अटैक आ गया और 17 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी को हृदयघात के कारण यानी कि हार्ट अटैक के कारण उनकी मृत्यु हो गई। तो ये हो गया आप लोगों का पूरा चैप्टर कंप्लीट। jannayak Karpuri Thakur के बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया था वो सारा चीज़ मैं आप लोग को बता दी। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से आप लोगों को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।